Hey coders, welcome back to day thirty six of hundred days coding challenge. हमने 35 डेज तक का वीडियो अपलोड कर दिया चैनल पे। एक भी वीडियो अगर बाई चांस आपसे मिस हो गया होगा तो Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में, go there and check it now. And अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। So let us begin with day number 36 coding statement. So coding statement सबसे पहले देख लेते हैं। Write a Java program to count the sum of numbers in a string. Not only Java, हम लोग python में भी code लिखने वाले हैं, हम लोग दोनों लैंग्वेज में code लिखेंगे। So count the sum of numbers in a string मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन देखते हैं और समझते हैं कि हमको करना क्या है आज के दिन में। सो डिस्क्रिप्शन कहता है कि get a string from the user, हमको यूजर से स्ट्रिंग लेना है and find the sum of numbers in the string. समझ, समझो कि अगर यूजर ने लिखा है हेलो 1 2 3 अगर लिख दिया बाई चांस, सो उस स्ट्रिंग में नंबर्स क्या क्या है, 1 2 और 3। तो हमको इन जितने भी नंबर्स है, अभी इस एग्जांपल में 1 2 3 है, सो 1 प्लस 2 प्लस 3, इन तीनों को ऐड करके जो वैल्यू आता है वो हमको रिटर्न करना है, ठीक है। सो देखते हैं एग्जाम्पल्स किस तरह से लिया जाएगा, इनपुट देखते हैं। सो एंटर स्ट्रिंग ये मैसेज डिस्प्ले होगा जिसे देख के यूज़र कुछ टाइप करेगा। सो इन this case यहाँ पे टाइप किया है सिंप्लीफाइड 22 स्पेस लर्नर 2023। तो इसमें कैरेक्टर्स भी है एज वेल एज इंटीजर्स भी है। सो आउटपुट देखो कैसे आएगा। आउटपुट यहाँ पे आया सम इज 11, तो हमको इसी तरह से आउटपुट डिस्प्ले करना है आज के code में। सो 11 कैसे आया देखो, तो सिंप्लीफाइड के बाद 2 2 है, मीन्स 2 प्लस 2। फिर देखो लर्नर के बाद 2023 है, मीन्स 2 प्लस 0 प्लस 2 प्लस 3। सो इन सारे नंबर्स को जब प्लस करते हैं हम, हमको सम कितना मिला 11, तो इसलिए हमने यहाँ पे 11 डिस्प्ले कर दिया। सो क्या अप्रोच होगा, क्या एल्गोरिदम यूज़ करेंगे इस code को सक्सेसफुल बनाने में in Java as well as in Python. So algorithm देखते हैं किस किस तरह से रहने वाला है। सो, सबसे पहले हमको यूजर से इनपुट लेना होगा, तो जो कि स्ट्रिंग के फॉर्म में होगा। सो, उसको एक वेरिएबल में हम लोग स्टोर कर देंगे। सो लेट्स से एस टी आर वन करके हम लोग एक वेरिएबल क्रिएट कर लेंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे, हमको इटरेशन करते जाना है जब तक कि हम लोग स्ट्रिंग के लेंथ के इक्वल ना आ जाए। सो, समझो अगर सिंप्लीफाइड लिखा है तो उसका कितना लेंथ होगा वहाँ तक हमको आई को इटरेशन पे लगा देना है। एंड फिर उसके बाद हमको एक कंडीशन लगा के चेक करना है क्या उस पर्टिकुलर आइथ पोजीशन पे वो जो कैरेक्टर है वो डिजिट है या फिर वो कैरेक्टर है। समझो अभी आई पॉइंट कर रहा है एच पे, हम लोग हेलो अगर वर्ड लिखें, सो एच अभी क्या है, कैरेक्टर है तो छोड़ो, क्या वो डिजिट है क्या वो कैरेक्टर है, इस तरह से वो चेक करते जाएगा, ठीक है। एंड फिर हम लोग क्या करेंगे, जो जो आइथ पोजीशन पे डिजिट आएगा उन सारे डिजिट्स को हम लोग को सम कर देना है। So calculate the sum of each digit and store it in the sum variable. एक सम नाम का वेरिएबल क्रिएट करके वहाँ पे हम लोग सब सम को स्टोर करेंगे। एंड फाइनली हम क्या करेंगे, सम को प्रिंट कर देंगे। सो, बहुत सिंपल सा अप्रोच है, कोई डाउट इसमें अभी तक नहीं। So let us begin with the Java code. तो देखो यहाँ पे मैंने बॉयलर code ऑलरेडी लिख लिया है, जैसे कि import Java util, import Java dot util dot scanner. फिर यहाँ पे क्लास है, क्लास का नाम देखो क्या है, नंबर ऑफ स्ट्रिंग, जो कि मैंने फाइल का नाम रखा है number of string dot Java.
एंड फिर देखो मेन फंक्शन यहाँ पे लिख दिया मैंने, स्कैनर को यहाँ पे डिक्लेयर करके एक मैसेज पास करवा दिया एंटर स्ट्रिंग। एंड हम जो भी एंटर करेगा यूज़र वो स्ट्रिंग को हम लोग स्टोर करेंगे एस टी आर वन नाम के वेरिएबल में। So S C dot next line लिखना ताकि यूज़र अगर स्पेस डाल के भी कुछ टाइप करे तो वो भी हमारा कंप्यूटर रीड कर पाए एंड उसको स्टोर कर पाए एस टी आर वन में। Is that clear? फिर हमने क्या किया, सम को यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया ज़ीरो से। So int sum equal to zero. अब देखो हम लोग फॉर लूप लगाएंगे, ठीक है। So for int I equal to zero, I कहाँ तक जाएगा, जब तक कि हम लोग एस टी आर के लेंथ के इक्वल ना आ जाए। So I is less than S T R one dot length. S T R one क्यों लिए, क्योंकि वही हमारे पास अभी फ़िलहाल इनपुट है, उसी में हमने इनपुट को स्टोर किया है। So S T R one dot length तक जाएंगे एंड हर एक बार, हर एक इटरेशन के बाद आई को प्लस प्लस करते जाएंगे, मीन्स आगे बढ़ाएंगे, आई प्लस प्लस। सो अब इस फॉर लूप में हम लोग कंडीशंस लगाते हैं। देखो कंडीशन बहुत ध्यान से लगाना, यही मेन पार्ट है इस पूरे code का। If character dot is digit, क्या वो कैरेक्टर डिजिट है, किस पे, क्या चीज़ पे हम लोग चेक कर रहे हैं, S T R dot character at I. अभी उस आईथ पोजीशन पे क्या वो कैरेक्टर डिजिट है, ये कंडीशन हमने यहाँ पे लगा दिया। अगर वो डिजिट है तो हमको क्या करना होगा, हमको सम जो वेरिएबल हमने यहाँ पे डिक्लेयर किया ज़ीरो से उसको अपडेट कर देंगे उस पर्टिकुलर नंबर से, प्लस उसको हम लोग स्टोर भी करके आगे ऐड करेंगे। देखो कैसे करेंगे, sum equal to sum plus character dot get value, means get numeric value एक तरह से। जैसे अभी वहाँ पे टू अगर आ गया सो हम लोग टू को प्लस कर देंगे सम में, मीन्स सम अभी जीरो था तो zero plus two is two, तो सम का वैल्यू अब टू हो गया। फिर आई चला गया वन पे, चेक करेगा कि क्या ये डिजिट है, अगर ये डिजिट है तो हम उस वैल्यू को ले लेंगे, फिर सम में ऐड करेंगे। सो सम पहले टू था, फिर प्लस टू करेंगे तो फोर हो जाएगा। सो इस तरह से ये चलते जाएगा जब तक कि हम लोग सब डिजिट्स को कवर ना कर दे एक गिवन इंटीजर में। सो, जैसे कि एग्जांपल में देखो हमने यहाँ पे simplified simplified twenty two learner लिया था। सो, उस तरह से वो हर एक डिजिट को ऐड करते जाएगा और ये फॉर लूप चलते जाएगा जब तक कि हम लोग सबको कवर ना कर दें। एंड जैसे ही हमने आ, सब डिजिट को कवर कर लिया, सब कैरेक्टर्स को कवर कर लिया, हम लोग फॉर लूप से बाहर आ जाएंगे। एंड बाहर आने के बाद हम लोग प्रिंट कर देंगे the last updated value of sum. So system dot out dot print और लिखेंगे सम इज एंड फिर प्लस करके लिख देंगे एस यू एम, जो कि हमारा वेरिएबल है सम, जिसमें हमने सारे डिजिट्स के वैल्यू को प्लस करके रखा है। सो, यहीं पे code ख़त्म। देखो ये एल्गोरिदम पाँच लाइन का था, code भी हमारा पाँच लाइन में आ गया, पूरा ख़त्म हो गया code. कोई भी डाउट है इस code में तो प्लीज़ कमेंट करो। हम लोग सम को ज़ीरो से इनिशियलाइज किए, फिर फॉर लूप चलाए जब तक कि लेंथ के इक्वल ना हो जाए, फिर कंडीशन चेक किया कि कैरेक्टर डॉट is digit कहाँ पे वो कैरेक्टर एट I, and फिर हमने सम को अपडेट कर दिया।
एंड फिर सम को प्रिंट कर दिया। Is that clear? So let us see some output and test cases. फिर हम लोग उसको मैनुअली एनालाइज करेंगे एंड फिर हम लोग मूव करेंगे python code की तरफ, जो आपको बहुत मज़ा आएगा। सो, मैं यहाँ पे code को रन करता हूँ। देखो आउटपुट में आया एंटर स्ट्रिंग। सो यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ, ऐसे रैंडम कीज़ को मैं क्लिक कर रहा हूँ, नंबर्स और लेटर्स को। तो देखो आउटपुट कुछ अलग सा आया। कुछ और दूसरा एग्जांपल देखा, सो वहाँ पे भी आउटपुट अलग सा आया। हमको तो प्लस करना था इंटीजर्स को, ये कुछ अलग ही कैलकुलेशन होके आ जा रहा है, पर ऐसा क्यों आ रहा है, हमको एरर कहाँ पे आ रहा है? सो देखो code में जब मैंने इफ कंडीशन लिखा था वहाँ पे मैंने सेमी कॉलन डाल दिया था। सो वो चीज़ आपको यहाँ से हटा देना है, ठीक है। ये मैंने ध्यान नहीं दिया, बस शायद लगता है वो ऑटो मीन्स हम लोग कर रन किया तो ऑटोमेटिकली आ गया था, तो उसको हटा दिया मैंने वहाँ से। अब code को देखो मैं रन कर रहा हूँ, एंटर स्ट्रिंग। सो यहाँ पे मैं कुछ लिखूंगा 64 सिंप्लीफाइड, ऐसे मैं लिख रहा हूँ कुछ भी जो भी मेरे को दिमाग में आ रहा है इस टाइम पे। एंड फिर इसके बाद देखो मैं रन करूँगा code को। सो जितने भी नंबर्स है इसमें उन सारे के सम परफेक्टली यहाँ पे कैलकुलेट होके आ गया। अब code में कोई एरर नहीं, बस वो इफ कंडीशन में मैंने सेमी कॉलन लगाया था उसको वहाँ से हटा देना। देखो एक और एग्जाम्पल दिखाता हूँ, हेलो 10 वर्ल्ड 91, सो यहाँ पे आ गया 11, जो कि बिल्कुल सही है। सो इस तरह से java code की हेल्प से हम लोग किसी भी गिवन स्ट्रिंग में जो नंबर्स अगर होंगे उनका सम कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। इसके बहुत यूज़फुल होते हैं, बहुत यूज़फुल है ये code, बहुत यूज़ होता है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में। सो आई होप कि java code आपको क्लियर है। So let us move towards the Python code without wasting any further time. So coding statement, description सब कुछ सेम है, इनपुट आउटपुट भी हम लोग इसी तरह से रखेंगे। सो, हम लोग दो मेथड देखेंगे एक्चुअली python में। So let us start with the method number one. So सबसे पहले हम लोग यूजर से इनपुट लेते हैं, उसको स्टोर करते हैं एस टी आर नाम के वेरिएबल में। तो S T R equal to input enter a string. So ये मैसेज देख के यूजर कुछ इनपुट करेगा जिसको हम लोग स्टोर कर देंगे एस टी आर में। फिर sum one equal to zero, ठीक है, हमने सम वन को इनिशियलाइज कर दिया जीरो को, जीरो से। अब हम लोग फॉर लूप लगाते हैं किसमें, एस टी आर में, जो यूजर से इनपुट लिए हैं। For I in S T R, सिर्फ फॉर लूप नहीं लगाना है, उसके बाद एक कंडीशंस भी लगाना है। तो वो कंडीशन क्या होगा, हम लोग क्या चीज़ का अप्रोच करेंगे मेथड नंबर वन में, हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे एस की वैल्यू ऑफ ज़ीरो से लेके नाइन तक के बीच में, क्योंकि नंबर्स तो ज़ीरो से नाइन का कॉम्बिनेशन ही होता है अलग अलग। सो हम लोग यहाँ पे एस की वैल्यू का यूज़ कर लेंगे। So if order of I is greater than equal to forty eight and less than equal to fifty seven, तब हम लोग क्या करेंगे, sum equal to sum plus int of I, ठीक है, means sum one equal to sum one plus int of I. मैंने सम वन नाम रखा है अपने इस सम वेरिएबल का, ठीक है। सो ये देखो हम लोग एस की वैल्यू में किए क्या, असल में हम लोग चेक कर रहे हैं कि क्या उस आइट पोजीशन पे जो इटरेशन करेंगे हम लोग एस टी आर में, क्या उस आइट पोजीशन पे जो वैल्यू आ रहा है, जो कैरेक्टर आ रहा है, क्या वो इस पर्टिकुलर एस की वैल्यू के रेंज में आ रहा है 48 से लेके 57 के बीच में, क्योंकि 0 से लेके 9 तक का जो नंबर है इसी रेंज में आ रहा है एस की वैल्यू में। देखो ये टेबल में आप देख लो।
तो इसकी मदद से चेक करेंगे। अगर उस रेंज में आ रहा है तो उस पर्टिकुलर आई के जो इंटीजर वैल्यू है उसको लेके हम लोग प्लस कर देंगे सम है। सम ज़ीरो है, प्लस उस वैल्यू पे, उस वैल्यू को हम लोग ऐड करेंगे, फिर आगे जाएंगे, फिर उस वैल्यू को लेंगे, ऐड करेंगे। इस तरह से ये लूप चलते जाएगा जब तक कि हम लोग पूरे स्ट्रिंग को कवर ना कर लें, और फिर हम लोग बाहर आके प्रिंट कर देंगे सम को। ठीक है, कोई डाउट इसमें एस के वैल्यू में? कोई डाउट नहीं। सो, एक बात का ध्यान रखना, जब लोग प्रिंट कर रहे हो सिर्फ सम को प्रिंट मत करो, S T R of sum one को प्रिंट करना, क्योंकि बेसिकली हम लोग उस एस टी आर में से सम को ऐड कर रहे थे और हम लोग अच्छे से सम को प्रिंट करेंगे। देखो रिजल्ट दिखाता हूँ मैं आपको। एंटर स्ट्रिंग, यहाँ पे लिखता हूँ फिफ्टी टू हेलो, सो और भी कुछ नंबर लेता हूँ थ्री, तो देखो सम परफेक्टली कैलकुलेट आके यहाँ पे आ गया टेन। सो ये देखो अगर मैं एस टी आर यहाँ से हटा दूँ तो क्या इसका कॉन्सिक्वेंस हो सकता है। सिर्फ सम वन लिखूँ तो देखो क्या रिजल्ट में आएगा। एंटर स्ट्रिंग, अब मैं लिखा हूँ टेन हेलो थ्री, तो देखो आउटपुट में आया four, three plus one four, पर ये ज़ीरो का कुछ वैल्यू नहीं रहा, तो उसे फ़र्क कभी-कभी नहीं भी पड़ेगा पर पड़ भी सकता है कभी-कभी। ठीक है, तो बेस आप फॉलो करो अच्छे से रूल को और लिख देना एस टी आर ऑफ सम। ठीक है, सो ये था मेथड नंबर वन। अगर देखो मैं आपको एक और एग्जांपल दिखाई देता हूँ, चलो रुको, आ, ये जो मैंने इनपुट लिया है उसी को यहाँ पे लिखता हूँ। देखो सम हमको परफेक्टली आ चुका है। So this was all about the method number one. बहुत ही सिंपल था, हम लोग एस की वैल्यू के हेल्प से मेथड वन में कैलकुलेट कर रहे थे कि कोई भी गिवन स्ट्रिंग में अगर नंबर्स आ रहे हैं तो उसको ऐड करके कितना वैल्यू आता है। सो अब मेथड नंबर टू देखते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है, इसमें कोई एस की वैल्यू को आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, so let us see the method number two. Input and जो हम लोग यूजर से लेने वाले एस टी आर उसको सेम रखते हैं, तो मैं सेम चीज़ कॉपी कर लेता हूँ एंड ये sum one equal to zero इसको भी इनिशलाइज करना है, तो ये भी मैं सेम चीज़ को कॉपी पेस्ट करता हूँ। ठीक है, ताकि आपको रिलेट कर पाओ आप दोनों मेथड को। ठीक है, ये दोनों चीज़ कमेंट आउट करके मैं इसको लिख दिया हूँ एंड मेथड वन को मैंने पूरा कमेंट आउट कर दिया ताकि वो हमको डिस्टर्ब ना करे code को रन करने में जब हम लोग मेथड टू को सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, सो सिंपली फॉर लूप लगा दो एस टी आर में, for I in S T R और एक कंडीशन लगाना है, बस एक condition, if I dot is digit, ये फंक्शन का यूज़ करना है। If I dot is digit, ये फंक्शन अगर परफेक्ट है, मतलब उस पर्टिकुलर आईथ पोजीशन पे अगर वो डिजिट है, न्यूमेरिक वैल्यू है, तो हम लोग सम को अपडेट कर देंगे, sum equal to sum plus int I. Is that clear to everyone? And सारे इटरेशन होने के बाद हम लोग सिंपली प्रिंट कर देंगे सम को, मतलब सम इज डबल कोट्स के अंदर comma S U M sum. Code यहीं पे खत्म। अब बताओ आप मेथड वन और मेथड टू में से कौन सा ईजी था? मुझे तो मेथड नंबर टू ईजी लगा, क्योंकि अब हम लोग इसमें सिर्फ I dot is digit function का यूज़ किया। इस डिजिट हम लोग पूछ रहे कंप्यूटर से क्या वो डिजिट है, हाँ वो डिजिट है, तो हम सम में प्लस कर रहे हैं। अगर डिजिट नहीं है तो इग्नोर करो, आगे बढ़ो तुम।
सो सेकेंड मेथड बहुत ज़्यादा ईजी था as compare to method number one. So चलो मैं आउटपुट आपको दिखाता हूँ। सो एंटर स्ट्रिंग, सो यहाँ पे मैंने एंटर किया simplified 22 learner 2023, so output आ गया 11 जो कि परफेक्ट है। कुछ और एग्जांपल देखोगे, चलो वो भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। 55 हेलो 64, कुछ भी टाइप कर रहा हूँ मैं लंबा सा कुछ, और देखो सम इज़ 50, बिल्कुल सही। इसको आप मैनुअली कैलकुलेट करोगे तो भी ये 50 ही आएगा। So this was method number two. मतलब python में हमने देखा है दो मेथड किस चीज़ के बारे में, अगर गिवन स्ट्रिंग है तो उसमें इंटीजर्स कितने उनको काउंट करके प्लस करना। सो मेथड नंबर वन हमने देख लिया, बहुत आसान था, एस की वैल्यू के हेल्प से हमने किया। मेथड नंबर टू और भी आसान था, बस इस डिजिट फंक्शन का हमने यूज़ किया। एंड java code भी देख लिया हमने किस तरह से code करते हैं। यहाँ पे हम लोग फॉर लूप लगाए और कैरेक्टर इस डिजिट और नॉट ये चेक किया एंड हमने यहाँ पे आउटपुट प्रिंट करवा लिया। So this was all about today thirty six day coding statement. I hope कि आपको अच्छा लगा ये code. मिलते हैं कल शाम को सात बजे एक नए प्रॉब्लम स्टेटमेंट के साथ। Till then stay tuned, happy learning. Channel को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन क्लिक कर दो एंड वीडियो को शेयर करना मत भूलिए।